हेलो बच्चो कैसे हैं आप लोग I hope सब बहुत बढ़िया होंगे बच्चो सेकेंड चेप्टर हमारा चल रहा था और सेकेंड चेप्टर के अंदर हमने लास्ट जो पढ़ा था वो पढ़ा था IFRS Advisory Council हमने लास्ट पढ़ा था चेप्टर को आगे बढ़ाते हुए आज हम पढ़ने वाले हैं कि किस तरीके से IFRS Development की जाती है यानि कि IFRS कैसे Develop किया जाते हैं इसकी Process को हमने पढ़ना है ठीक है तो आपके सामने यहां पे स्क्रीन पे IFRS की Development की Process दी हुई है ठीक है इसको पढ़ते हैं तो इस तरीके से Process की जाती है मैं आप लोगों को समझाता हूँ सबसे पहला यहां पे लिखा हुआ है कि Board क्या करता है हमने Board के बारे में और Foundation के बारे में Last Class में पढ़ा था ठीक है तो Board क्या करता है Board एक Issue Decide करता है ठीक है जी एक Issue Decide करता है जैसा कि हमने Last Class में भी Discuss किया था कि अगर IFRS के अंदर कोई भी दिक्कते होती है तो वो हम Resolve किस तरीके से करते हैं तो आज हम बात कर रहे हैं इसकी Process की तो क्या करता है Board एक Issue Decide करता है और एक सलाकार Advisory Committee Appoint करता है ताकि उस Issue पे सला दी जा सके कोई भी Issue हमारे सामने आ सकता है किसी भी Standard की जरूरत अगर हमारे को होती है या फिर उस Standard के अंदर हमारे को किसी भी तरीके का कोई Changes चाहिए होता है तो एक Advisor जो होता है वो क्या करता है एक Advisory Committee को Appoint करता है ठीक है इसके बाद Board Second Point में लिखा हुए इसके बाद क्या करते है Second Process के Second Part के अंदर क्या करते है इसके कि कमेंट्स आते हैं ताकि एक ऐसा Standard बनाया जा सके जिससे की सभी की Needs पूरी की जा सके आपने देखा होगा कि जब भी कोई काम करवाना चाहते हैं हम या हमें किसी इशू के ऊपर किसी की सलाज चाहिए होती है तो हम क्या बना देते हैं एक Drop Box डाल बना देते हैं Drop Box बना द लिए ताकि आपकी नीड को हम बुरा कर सकें कि इसी तरीके से यहां पर बोड क्या करता है एक Public comment box बना देता है कि आप लोग अपने comment इसमें डालिए कि आपको क्या requirement है क्या नीड है क्या आप expect करते हैं एक accounting standards ठीके जी एक Financial reporting standards ठीके जी आचा अब सभी सभी के comments को ध्यान रखते हुए next point में लिखा हुआ है कि सभी के comments में को ध्यान में रखते हुए board एक final text issue करता है बोड क्या करता है एक final text issue करता है जो की standard से related होता है यानि कि board ये पताता है कि भाई सारे लोगों की बाते हमारे सामने आई अब कभी-कभी क्या होता है ना class के अंदर क कैसे मैंने मान लो एक doubt class रखी तो बहुत सारे लोगों का एक ही question कभी-कभी ज़्यादा होता है तो मैं उसको सबसे पहले ले लेता हूं मैंने का हाँ जी आपका ये question की inquiry सबसे ज़्यादा आई है कि किसी तरीके से board क्या करता है एक final text issue कर देता है जिसके जो की standard से related होता है क ये हमारा जो issue है ये mean issue है हमारा ठीक है अचा जी अब इसके बाद क्या होता है इसके बाद four step में आपके बास में लिखा हुआ है कि अगर board को ये लगता है कि किसी भी comment पर discussion होना चाहिए तो उस पर discussion भी कराई जा सकती है यानि कि सोच करके देखो किसी ने बोला किसी public comment box के इंदर को comment आया और चार लोग चाहते हैं कि हाँ इसके उपर बात नहीं होनी चीए या फिर इससे related कोई और भी चीज सामने आ सकती है जिसको कि पहले elaborate ना किया गया हो यानि कि मैं यह कहता हूं कि मान लो आपने एक point मेरे सामने रखा आपने मुदा मेरे सामने रखा उसके एक aspect को यह आपने उठाया दूसरे aspect को नहीं उठाया लेकिन दूसरा कोई person क्या कह रहा है कि यह जो मुदा है यह सिर्फ इतना ही नहीं है इसके अलावा और भी इसके aspects है तो उसके लिए हमें discussion की जरूरत होती है हमें यह check करना पड़ता है कि भाई कितने लोग इसके उपर क्या क्या views रखते हैं तो अगर board को यह लगता है कि भाई हमारे को एक मुदा जिसके उपर बात करनी है उसके उपर discussion की जरूरत है आपस में पहले विचार विमर्श भी कर लिया जाता है तो हम एक discussion को भी जो है वो करवाई जा सकती है ठीक है next और last point में लिखा हुए किसे भ votes की जरूरत होती है यानि की 15 टोटल होते हैं उसमें से आठ की आठ हमारे को required ही है minimum requirement तो आप से यह objective टाइप में पूछा जा सकता है यह question आप से objective टाइप में पूछा जा सकते कि भाई minimum voting कितनी है जी आठ आप बता सकते हैं यह लिखा हुवा था development of IFRS standard के अंदर सारे के सार bypass में given है ठीक है चलने आगे अच्छा अब देखिए आगे क्या लिखा है आगे लिखा है company की ownership and control हमारा next topic जो है वो क्या है company की ownership and control ठीक है यह तो आपके साथ ने आपके सामने एक diagram बनाया हुआ है ठीक है आए पढ़ते हैं यहाँ पर क्या लिखा हुआ है ठीक इस चीज को पढ़ते हैं कि यहाँ पर डाइग्रामेटिकली जो बताने की कोशिश ली जई है उसका मतलब क्या है ठीक तो ध्यान से सुनना इसको मैं बताने जा रहा हूँ आप लोगों क्या company की ownership और control के बारे में ठीक है जी company की ownership और control के बारे में ओके देखो बेटा यहाँ क्या लिख जिसने ज्यान से सुनो एक company क्या है एक corporate body है जिसने company act की company act 2006 की सारी की सारी needs पूरी कर रखी है यानि कि अगर मैं यह कहता हूँ कि company क्या है तो company registered body है concept के अंदर companies act 2006 यह मैं UK की बात कर रहा हूँ इंडिया की बात नहीं कर रहा हूँ यहाँ पे तो क्या है 2013 है ठीक है जी तो हम क्या कहते हैं कि company corporate body है जिसने companies act 2006 की need के accordingly खुद को register करवाया हुआ है अब यह क्या मतलब है इस line का क्या मतलब है कि जिसने companies act 2006 की need के accordingly इंगले खुड को register कराया हुए रिश्टर खरवायों पचो इसका मतलब है कि वहाँ पर कुछ requirement होंगी वहांप को requirement होंगी कि registration करवाने के लिए आपको यह काम कूरे करने जरूरी है तो इसका मतलब है कि वहां सारी की सारी शर्तें पूरी कर ली गई हैं वहां सारी की सारी शर्तें जो है वो पूरी कर ली गई है तब ही इसका registration हुआ है तो company आपको कोई पुछता तो क्या है company एक corporate body है जिसने companies act 2006 की जितनी भी related उसके अंदर conditions हैं वो पूरी कर रखी है और इस तरीके से उसने को एक legal unit कह सकती है legal unit कह सकती है यह lawful body है उसने सारी की सारी terms and conditions जो की act के अंदर लिखी है वो पूरी की है तो इस तरीके से company खुद को एक legal unit कह सकती है अगर आपको one marker में पूछा जाता है कि क्या company एक legal unit है true or false तो आप क्या बोलेंगे जी हाजी true है sir तो questions इसके अंदर से ही निकलते हैं अच्छा अब आगे बात करते हैं तो company का जो ownership company के shareholders के पास में होता है यह आप 11th class से पढ़ते ही आ रहे हैं ठीक है आप लोगों को मालूम है बहुत अच्छे तरीके से के company का ownership किसके पास में होता है sir उसके shareholders के पास होता है तो sir directors के पास क्या होता है वो direction देते ह तो company का ownership जो होता है वो shareholder के पास होता है कुछ छोटी और medium company एक दूसरे के share को खरीड़ के एक दूसरे की owner भी बन सकती है हैं सरब इसका क्या मतलब हुआ इस point का मतलब क्या हुआ इस point का मतलब यह है मान लो एक A company है और एक B company एक company का steel का business है और B company का garment का business है ठीक है जी एक company का steel का business है और B company का Garwin का business है अब A company ने market में अपने share launch किए B company ने अब कोई भी इसके share खरीद सकता था जनरल public में कोई भी खरीद सकता था B company आई और B company ने इसके 51% shares मानलो खरीद लिए 51% shares करेद लिए तो क्या बन गई उसकी मालिक बन गई 49% ये company जो A company है उसके shares 51% किसने खरीद लिए B company ने खरीद लिए तो holding किसके हाथ में आ गई? holding आ गई जी B company के हाथ में तो क्या करती है कुछ भी छोटी छोटी company होती है ये कोई medium companies होती है वो क्या करती है एक दूसरे का control hire करने के लिए ऐसे कभी-कभी करती है कि उसके ना shares market से huge level पे खरीब लेती है और 51% कम से कम खरीब लेती है तो वो क्या करती है एक दूसरे की owner बन जाती है और director और manager direction और management को भी समाल लेती है ये भी हो सकता है कि किसी बड़ी company में काम करने वाले director company के shareholder बनके उसके मालिकी बन जाए ऐसा भी होता है कभी-कभी अब क्या मतलब है इस बात का मान लो मैं अपनी ही company मैं एक company में job करता हूँ job क्या करता हूँ मैं उस company का director हूँ अब director हूँ तो मैंने क्या किया मैंने market में जब इसके shares आए ना तो personally जाकर के मैंने इसके shares purchase कर लिए और बहुत सारे shares purchase कर लिए number of shares purchase कर लिए जिससे की management भी मेरे हाथ में आ जाए direction तो मेरे पास में था अब ownership भी मेरे पास में आ गई है तो इस तरीके से ना क्या करते हैं तो हमने यहां पर दो चीज़े देखी एक company दूसरी company को कैसे hold कर सकती है और एक director कुछ अपनी company को कैसे hold कर सकता है उसका वाली कैसे बन सकता है ठीके जी अपने पास में shares को hold करके ठीके जी अब अब जो बोलने जानों उस बात को ध्यान से सुनना हाला कि सबसे बड़ी company सबसे बड़ी hundred UK कमपनियों में यानि कि जितनी भी UK के अंदर top most hundred companies है उनके director ने जितनी company को खुद की company को हायर कर रखा है ना यह सिर्फ one percent ही है यह सिर्फ one percent है तो आप से one marker में अगर कोई पूछ लेता है कि यूके के अंदर ऐसे कितनी companies हैं जिसके कि अपने ही directors ने उसके shares purchase करके खुद उसके मालिक बने हुए है तो आप क्या कहेंगे जी approximately one percent है ऐसी top most hundred companies में से one percent ठीके जी ओके जी अब आम तोर पर बड़ी और लिस्टेड कंपनियों के shareholders pension fund या trust या फिर investment bankers होते हैं देखो अब मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले यह बताया था कि हमारे पास में कुछ लोग जो होते हैं या कुछ companies जो होती है ना दूसरी companies को hold कर लेती हैं कभी सोचा है कि यह कौन सी company होंगी जो की दूसरी company को hold करना चाहती होंगी सोचने वाली बात है कि मैं अपना business चला रहा हूं आप अपना business चला रहे हो मुझे क्या जरूर होता है आपके business के अंतर टांगडाने की या फिर आपके management को संभाल लेने की कभी सो और सोच करके मैं तुम्हारे को बताता हूं कि ऐसा इस वजह से होता है कि मान लो कुछ pension fund companies है pension fund companies क्या करती है वो क्या करती है कि ना अपने पास में लोगों से investment लेती है या फिर कोई banking companies होती है वो banks क्या करते हैं जी investment लेते हैं खीक है और इन investments को कहा पर लगा देते हैं shares को hold करने में किसी को क्योंकि उनको return चाहिए होती है उनको return चाहिए होती है सोच करके देखो तुमने bank के अंदर पैसा लगा दिया तुमने bank के अंदर पैसा लगा दिया अब bank तुम्हारे को investment के तुम्हारी investment के बदले में return देता है कभी सोचा है कि ये bank ये returns कहां लेकर कहां से कि आता है. क्या वो जो बैंक है अपने ही आप आपको कुछ रिटरन दे देता है क्या वो क्या अंड़ा देने वाली मुर्गी बन जाता है नहीं ऐसा नहीं होता. बैंक आप से डिपॉजेट लेता है, pension funds companies आप से डिपॉजेट्स लेती है या कोई trust companies होती है वो आपसे investment लेती है और आपको return पते कैसे देती है क्योंकि वो आपके दोरा लिये गए पैसे को further क्या कर देती है आगे किसी company के shares purchase करने में invest कर देती है अब सोच करके देखो मानलो मैं एक banking company हूँ मैं एक banking company हूँ मैंने आप से आप बच्चों से कुछ funds ले लिए मैंने का जी आप मेरे customer बन जाईए आप मेरे यहां पे bank में खाता कुलवा लीजिए account open कर लीजिए आपने account open कर लिया आपने मेरे account मेरे bank के अंदर मानलो एक करोड रूपए डाल दिया सबने मिल करके एक करोड डाल दिया ज्यादा बड़ी बात नहीं करता मैं छोटी सी बात करता हूं छोटी सी रखम की हम बात करते हैं एक करोड रूपए आपने डाल दिया अब इस एक करोड का return में आपको कैसे दूँगा यह भी तर लाइबिटी यह मेरे सिर्फ है तो मैंन 10% यह फिर डिविडेंट दे रहे हैं कितना 10% 10% मेरे हाथ में आ गया करोड रूपए का 10% मेरे हाथ में ठीक है जी ओके यानि 10 लाख मेरे हाथ में आ गए अब मैंने आपको प्रपोस किया था मैंने आपको प्रपोस किया था कि आपके investment के ऊपर मैं आपको 8% return दोँगा तो तो banking companies और यह trust companies या फिर pension funds जो companies होती है इसी तरीके से काम करती है वो क्या करती है आपसे investment लेती है और आगे जा करके तो हम क्या पढ़ रहे हैं कंट्रोलिंग के बारे में तो पढ़ रहे हैं ठीक है तो आगे जा करके वो क्या करती है किसी दूसरी company का है तो control पर चेस कर ले ल देखो जी इस सबका company के day-to-day business के अंदर कोई involvement नहीं होती यानि कि ऐसी जो companies होती है जो की banking company है यह ट्रस्ट company है यह फिर pension company है वो जा करके किसी company का investment purchase कर लेती है यानि कि उसमें shares purchase कर लेती है उनको इस बात से कोई मतलब नहीं होता कि वो company क्या production कर रही है उनको इस बात से कोई लेना देना नहीं होता कि वो कोई steel company है वो की government garment company वो logistic company वो क्या काम कर दी उसका से कोई मतलब नहीं has अगर आपको अगर सोचो अगर आपको कोई meeting arrange करनी हो यह हमने controlling की बात की अब मैं कहता हूँ सोचो के अगर आपको के कोई meeting arrange करनी हो और अलग-अलग मुद्दों पर आम सहमती बनानी हो तो आपके सभी shareholders को invite करना पड़ेगा और सभी की एक राय बन जाए ऐसा तो कोई जरूरी है नहीं यानि कि आप क्या करते हैं आपने अलग-अलग देशों से अलग-अलग जगाओं से अपने shareholders को कठा किया एक मुद्दे के ऊपर आपने meeting arrange भी की और आपको लगता है कि वो सब के सब एक ही राय बना लेंगे अपनी किसी एक मुद्दे के ऊपर ऐसा नहीं होता ठीके जी तो इस सब की बजाए directors को business का management चलाने के लिए appoint किया जाता है ये director और control को अलग-अलग करता है ठीके जी control और directions को अलग-अलग करता है ownership के right किस के पास में है shareholders के बास में लें shareholders आगर के खुद तो decision ले नहीं सकते क्योंकि वो बहुत सारे हैं फैले हुएं पूरी दुनिया में फैले हुएं तो इस काम के लिए क्या किया जाता है इस काम के लिए directors अपॉइंट किया जाते हैं कि आप हमें direction दीजिए कि business किस करी के से करना है सोच करके देखो त्यान से सोचना मेरी बाइग मैंने एक company issue की मैं सॉरी मैंने कुछ shares issue किये मैंने company launch की खिक है और मैंने उसके shares distribute कर दिये यहां वहां कहां कहां distribute कर दिये अब मैंने सबको phone करता फिर रहा हूँ मैंने गा हाँ जी आओ यहां पे control चलाओ बताओ किस तरीके से काम किया जाए बताओ जी हमारे को जो है वो कौन सा product बनाना चाहिए कब बनाना चाहिए कितना बनाना चाहिए ताकि आप जो है मैं यानि कंपनी जो हूँ वो आपको कुछ return दे सके ऐसा मैं सब को phone कर कर के कह रहा हूँ अब मैंने एक बंदे को phone किया वो engineer and doctor था वो कहता जी मेरी field का तो कहना मैं सवाल नहीं है commerce से related मैं जानता ही नहीं हूँ मैंने तो क्या किया है सिर्फ बढ़ाई की है engineering की या फिर doctorate की बढ़ाई की है और मैं तो investments के बारे में कुछ जानता ही नहीं हूँ मैं तो आपकी company's shares इसलिए purchase कर लिये थे क्योंकि आपके companies बहुत अच्छी return देती है और मुझे तो सिर्फ अपने पैसे को double करने में मतलब है मुझे आपके काम से क्या ले ना देना अच्छा मैंने फिर दूसरा phone लगाया तो दूसरे phone पे क्या सुनने को आया हम तो पड़े लेके हैं ही नहीं हम तो अंगूठा शाब आदमी है हमें तो सिर्फ पैसा कमाने से मतलब है हमारे को पैसा मिल जाए हमारी return मिल जाए timely हमें और कुछ नहीं चाहिए है आप कैसे भी कमांगर के लिए क्या हो मैं बड़ा सोचने लगा मैं यह सही बात है सारे लोग सिर्फ की काम चाहते हैं कि पैसा कमाओं पैसा कमाओं कोई भी आगर के यह काम नहीं समालना चाहता को involvement लेना ही नहीं चाहता फिर मैंने कॉल किया एक परसन को जिसका यह नाम सा रातन ठाटा नहीं हीacas khish जाने को फोन किया मैं रेतन थाटा जी देखो सर मेरी जो कमपनी हैं बहुत बड़ी कमपनी है और मैं सबको कंट्रोलिंग कर लें के लिए बोला रहा हूं यहां पर आप क्या बनाए कैसे बने के से बेचे और कोई कोई आने को हमनी Q je जी मुस्क्रादी रहे हस दिये किया अरे बैया ऐसे थोड़ी होता है मैंने का सर अब मैं आपको फोन कर रहा हूं कि आप यहां आए और आपके अंदर बिजनस एथिक्स बहुत अच्छे हैं आप यहां पर आगर के मेरी कंपनी के अंदर मुझे ऑनर कीजिए कि मैं अपने को स यार हो गए तो वो लोग अपने अपने किसी भी अनुभव की वजह से जानते हैं कि कैसे डिरेक्षिन की जाती है फिल्म इंडर्स्ट्री में भी होता है ना कोई ऐसे फूड़ी ना एक तो होता फाइन सा पैसा लगाने वाला ठीक है जी और डिरेक्टर कोई और होता है चाहिए होता ना ठीक इसी तरीके से कंपनी के अंदर भी कुछ पढ़े लिखे कुछ ऐसे अनुभवी लोगों की जुरूत होती है जो कि डिरेक्शन कर सके तो ओनर्शिप अलग है जी डिरेक्शन अलग है बात समझ में आई अच्छा अब क्या है आगे हमारे पास में कि मतलब मैंने अभी आपको पताया डिरेक्टर क्या चाहता है कि मैं इस कंपनी को कैसे कंट्रोल में और और आगे लेकर कर जाँँ और शेयरोल्डर क्या कहते हैं कि हमारे को सिर्फ हमारी डिटर्ण्स दे तो तो सब के अब्जेक्टिव अलग है तो इसलिए इसलिए क्या होत दस खुद का इंक्रीमेंट खुद के पर्क्यूजिट्स कैसे इंक्रीज हुए कैसे इंक्रीज हूं जैसे मिसाल के तौर पर आपको एक्जाम्पल देता हूं कि कोई भी एक ऐसा गया नाम है रेजूलुचन पास करके डिरेक्टर्स के कहते हैं कि अगले साल से हमारे थे कहन नाम है विडिरेक्टर्स के कहते हैं जो काम हमारे इंक्ञीं प्रक्यूज के चाते हैं तो वो चाहते हैं कि इनको बढ़ा दिया जाए, resolution पास करके, तो वो लोग अपने पे जादा क्या नाम है, कभी-कभी वो करने लग जाते हैं, ठीक है, अब इसके साथ में क्या होता है, इसके साथ में यह होता है, कि एक designation से related जो उनकी मर्यादा होती है, वो तूटने लग जाती है, यानि कि director को point किया गया था, किसलिए कि वो आगे लेकर के जाए company को, यहां तो उसने खुद के बारे में ही सोचना शुरू कर दिया, कभी-कभी ऐसा होता है, अब साथ ही directors को business की financial success के लिए award भी दिये जाते हैं, shareholders को तो कभी नहीं बुलाया के कहा जाता कि आओ जी, आपने बहुत अच्छा गाम किया, कि आपने यहां पर हमारे यहां पर कुछ shares परचेस किये हुए, इसी वज़ासे हम आगे बिजनस कर सुगे, लेकिन directors को उनके direction को देने की वज़ा से company के promotion में, company के success के उपर awards दिये जाते हैं, ठीक है जी, और business statement को यह चीज जो है ना, मतलब bias बना देती है, यानि कि यह partiality वाला काम है, कि आपने shareholders को तो कोई क्या नामे award नहीं दिये, बुलागर के, और directors को क्या नामे आप awards दे रहे हैं, अच्छा financial statement कौन मनाते हैं, financial statement भी directors की, director के सामने ही बनती है, director के साथ ही बनती है, ठीक है जी, यानि कि director के सानिक दिमे ही बनती है, direction, उसी की direction के हिसाब से चलती है, ठीक है जी, तो financial statement भी है ना, कभी कभी है ना, थोड़ी bias हो जाती है, बाइज हो जाती है का मतलब यह है कि निगलेक्ट कर दिया जाता है शेर होल्डर के इंट्रस्ट को कभी-कभी ऐसा होता है और इस financial statement की credibility और reliability कभी-कभी खत्रे में पढ़ जा लिए ऐसा भी होता है ठीक है बेटा तो यहां पे हमने जो यह पूरे सारा हमारा पास में जो यह लिखा हुआ था इसके अंदर हमने क्या पढ़ा है हमने सिर्फ यही पढ़ा है हमने यही पढ़ा है कि हम किस तरीके से कंट्रोल जो है कंपनी को कंट्रोल किया जाता है कौन लोग होते हैं जो director की तरह से अपईर्ट की चाते हैं shareholders के किस तरीके से काम होते हैं और shareholders और đirectors में आपस में क्या लड़ाई जगड़े होते रहते हैं तो ये सारी चीजीं हमने इस control के अंदर इस topic के अंदर पड़ी है जो की था company's ownership and control ठीक है जी ओके अब नेक्स्ट है हमारे पास में the current financial reporting environment ठीक है current financial reporting environment देखो जी यहां क्या लिखा हुआ है कि Enron और Worldcom दो example हैं बहुत ही high profile वाले directors के जो की हेर फेर के दोशी पाए गए थे ठीक है जी accounts और financial statements के अंदर यानि की financial statement के अंदर कुछ हेर फेर की गई थी ठीक है जी इन दो company के अंदर Enron और Worldcom के अंदर जहां पर की directors ने बहुत ही मंझे हुए तरीके से financial statement में हेर फेर करके लोगों को धोखा देने की कोशिश यी थी ठीक है ये मामले केवल shareholder की problems को यह नहीं बढ़ाते हैं ठीक है जी ये मामले केवल shareholder की problems को ही नहीं बढ़ाते हैं बलकि director पे विश्वास की कमी को भी ले करके आते हैं यानि कि सोच करके देखो कि एक director ने financial statement के अंदर कुछ गड़बड़ी की मानते हैं ठीक है उन्होंने गड़बड़ी की अब इसके क्या effect होंगे shareholder का interest तो खराब होगा ही होगा लेकिन next time जो investor होगा next time का जो investor होगा मान लो मैं company का director हूँ और आप मेरी company के shareholder है मैंने financial statement के अंदर किसी तरीके की को गड़बड़ी कर दी इससे आपका interest तो खराब होई गया यानि कि आपकी return तो खराब होई गई अब next time आप किसी को यह कहोगे कि भाई इस company के अंदर जो है वो investment करना आप नही ही कहोगे है ना तो यहां पर मैंने क्या बात बूली दो चीज़ें बूली कि ऐसे काम ऐसी हरकतें ऐसे हेर फेर की वजह से number one shareholder का interest तो खराब होता ही है यानि कि जो current shareholder है उस पे तो effect पड़ा ही पड़ा है लेकिन आगे के लिए directors की credibility के ऊपर भी सवालिया निशान आ जाता है तो यह हेर फेर नहीं करनी चाहिए ठीक है जी इतनी बात मैंने आपको लोगों को बूली अब इसके आगे इससे भी दुख की बात यह है कि जो published financial statement या फिर financial reports होती है उस पर shareholder कभी विश्वास नहीं कर पाते यानि कि हमने ये बुला कि हमने एक financial statement आपको दी और last time कोई financial statement जो है उसमें हेर फेर पाया गया था तो अब जो नई financial statement दी गई है क्या आप उसके उपर विश्वास कर पाएंगे क्या उसके business के साथ में आगे बढ़ पाएंगे मान लो आप एक shareholder है और आपसे धीरे धीरे दीरे shares के पैसे लिए जा रहे थे application पे दो रुपए allotment पे तीन रुपए इस तरीके से तो आप ना अभी पूरा पे नहीं की है आपको अपनी company के financial statements मिली mail पे आई आपके और आपने उसके अंदर हेर फेर पाया next time आपका जब भी आपके पास में कोई financial statement आती है तो क्या आप उस mail को खोल करके भी देखना चाहेंगे तुम यहीं सोचोगे ना हमेशा के यार यह तो अपकी बार भी ऐसे कोई ना कोई hair fairy किया हुआ होगा मुझे तो इस company से बाहर निकलना है तो यह यह सारी चीज़ें जो है ना यह directors की जो हमारे पास में एक limitations है ना directions की उस चीज़ को लेकर के आती है ठीक है अच्छा दुनिया भर के अलग-अलग regulators को financial reporting और auditing के बीच तालमेल बिठाने के लिए के लिए हम लोग जो है वो अपॉइंट करते हैं और इन लोगों को इन लोगों को सिर्फ और सिर्फ financial reporting और auditing के वीच में तालमेल बिठाया जा सके इस काम के लिए भरसक मेहनत करनी पड़ती है बहुत लंबा सफर तैय करना पड़ता है इसका मतलब क्या है इस बात का मतलब यह है कि हमारी financial reporting है हमने financially कोई report किया हमने अपने shareholders को या अपने investors को बताया कि यह हमारी साल की statement थी अब auditor ने उसके अंदर दस चीज़ें पकड़ ली कि यह आपने जो financial statement बना रखी है यह खराब बना रखी है Chartered Accountant ने पकड़ ली तो दुनिया भर के जितने भी जितने भी रेगुलेटर्स होते है रेगुलेटर्स कौन है जी जो rules regulations बनाते हैं उनको implement करने के लिए काम करते हैं तो वो विचारे यही सोचते रहते हैं कि ऐसा कौन सा standard हम बनाएं कि भाई financial reporting की credibility बिल्कुल सही तरीके से काम्याभी की तरीके से बनाई चाह सके यानि कि financial reporting बिल्कुल सही हो और auditor उसके उपर अपनी सही रिपोर्ट दे सके यानि कि दोनों चीज़े financial reporting और उसकी checking चेकिंग किसके द्वारा है जी chartered accountant यानि कि auditor के द्वारा ओडिटर चेक करेगा financial report directors बनवाएंगे तो दोनों के बीच में जो चताल मेल बनाना पड़ता है न यानि कि दोनों ही चीज़ें सही रहें regulators इसके लिए पूरे time अपना प्रियास करते रहते हैं ठीक है तो यह हमारे पास में दिया हुआ था current financial reporting environment के अदर के आज के तोर पे financial reporting का environment कैसा है auditors और जो financial statement है उसके बीच में हम लोगों को जो है वो बहुत जादा दिक्कतों का साहरा दिक्कतों का सामना करना पड़ता है खिक next है हमारे पास में corporate governance corporate governance क्या होता है खिक है इस चीज़ को समझें भई हमारे पास में Cadbury report 1992 एक important definition देता है किसके बारे में यह corporate governance के बारे में corporate governance के बारे में ठीक है जी तो Cadbury report 1992 एक important definition देता है और वो क्या कहता है कि corporate governance वो system है जिससे companies को direct और control किया जा सकता है यानि कि company को direction दी जा सकती है और control किया जा सकता है ठीक है जी हम क्या कहते हैं अगर कोई हमसे पूछता है तो हम क्या कहते है corporate governance क्या है तो corporate governance Cadbury report 1992 में इस definition को बोला हुआ है the system by which companies are directed and controlled is known as corporate governance एक कंपनी अपनी limitation से दूर shareholders के interest या interest holders की वजह से economy के लिए बहुत बड़े पैमाने पर जिम्मेंदार होती है एक मिनट है रिएगा हां जी हाँ मेरी बात सुनों company अपनी limitations यानि कि उसकी जितने भी limitations है उसकी financial reporting system या फिर audit का या फिर किसी और तरीके का कोई भी काम है ठीक है तो इन सभी limitations के अलावा इन सभी जितने भी इसकी limitations है उसको अगर हम पीछे छोड़ दें उसको अगर हम side में रख दें और जितने भी उसके shareholders हैं उनकी return को लेकर के उसकी जो limitations है और जितने भी लोग इसके साथ में काम करते हैं जितने भी लोग इसके साथ में काम हैं इन सब को इन सब को एक साइड भी कर दें सारी चीजों को हटा दें तो उसके बावजूद भी एक काम बहुत जादा रह जाता है कंपनी का क्या कि वो जो है एकनौमी के अंदर अपने योगदान के लिए बहुत लाट स्केल पे बहुत बड़े पैमाने पे जो है वो जिम् होल्डर कंपनी फिर डैटर्स क्रेइटर्स सब को साइड भी कर दूँ उनके सारे के सारे मुद्दे निपट भी जाएं तो एक मुद्दा और हमारे सामने आ जाता है और वो क्या है वो यह है कि भाई कंपनी समाज के बिती क्या responsibility रखती है यानि कि उसको एकनौमी के अंदर उसको क्या उसकी एक नाम है काम करने है और किस तरीके से वो काम करेगी एकनौमी के साथ में companies का बड़ी-बड़ी companies होती है जैसे हमारे यहां पे reliance है टाटा है ठीक है और कहना हमें बहुत बड़ी-बड़ी company हैं कुछ और बहुत बड़ी-बड़ी company हैं जो कि steel की business में भी क नाम करती है तो यह जितनी भी companies है ना इनी की वजह से क्या होता है हमारे पास में अब एक ही नाम की एक ही नाम की नहीं सौरी एक ही परसन की यह फिर जैसे रिलाइंस ग्रूप है companies के groups होते हैं तो इन companies के groups का जो क्या नाम है हमारी involvement होती है economy के अंदर कि वो क्या बनाते है customers को कैसे खरीदता है अच्छा कितने लोगों को वो रोजगार देते हैं जिसकी वजह से employment और unemployment के बीच में हम differentiate कर सकते हैं तो ना एक company के अगर personal matters को side भी कर दे ना तो उसका उसके economy के लिए बहुत ही important role होता है ठीक है जी अच्छा अच्छा जी आगे सुनो क्योंकि यह companies जो होती है अब ऐसा है यह important role तो है लेकिन यह important role क्यों है क्योंकि company क्या करती है जो भी goods या services provide करती है उसका सीधा का सीधा संबंद किस से होता है जी हमारी economy हमारे समाज से होता है जैसा कि मैंने आप लोगों को क्या बताया company जो है हमारे पास में वो देती है employment देती है तो हम differentiate कर सकते हैं कि हमारी कितनी percent economy के पा environment है अब जरूरी नहीं है कि मैं private companies की ही बात करता हूं मैं public companies की बात भी करता हूं मैं government undertakings की भी बात करता हूं सभी की मैं बात करता हूं ठीक है जी तो इस सब को इस सब में public responsibilities और corporate social responsibility के concept शामिल होते हैं यानि कि देखो simple सी बात है कि आपने एक ऐसी organization को खोला हुआ है जो की economy से सीधा संबंद रखती है आम लोगों से सीधा संबंद रखती है तो आपकी public responsibility भी कुछ बनती होगी क्या public responsibility बनती होगी अब सोच करके देखो सोच करके देखो कि company है जो की किसी भी तरीके का कोई भी product बनाती है और वो अपना waste जो है उससे environment को गंदा कर रही है उससे environment को गंदा कर रही है पानी को गंदा कर रही है या कोई भी services प्रोवाइड कर रही होती है तो उसका समाज के प्रती सीधा संबंद होता है और इसको हम क्या कहते हैं जी public responsibility कहते हैं या फिर corporate social responsibility कहते हैं CSR जिसको की हम short form में बूलते हैं corporate social responsibility के concept जो है वो इसी के अंदर आती है ठीक अचा अगर किसी company के director इन सभी groups के लिए जिम्मेदार हैं तो उनको accountable भी होना चाहिए यानि कि अगर मानलो कोई directors हैं और वो उनके उपर responsibility डाली गई है उनको उनके उपर responsibility ये डाली गई है कि आपको social corporate responsibility का ध्यान रखना है या फिर public responsibility का ध्यान रखना है तो ना किवल उनके उपर जिम्मेदारी सेफ डाल दो ये ही काफी नहीं है उनकी accountability भी तैय करनी पड़ेगी यानि कि अगर वो इस काम के लिए जिम्मेदार हैं तो वो किस हद तक जिम्मेदार हैं इसको पूरा ना करने की दशा में उनके उपर क्या penalty लगेगी क्या fine लगेंगे ये accountability ये उनकी मतलब जवाब दे ही भी होना चाहिए सिर्फ यही नहीं है कि उसको जिम्मेदारी दे करके छोड़ दिया जिम्मेदारी के साथ साथ उससे जवाब दे ही भी होनी चाहिए यानि कि समाज के प्रती वो बताएं कि उन्होंने जो काम गलत हुआ है उसको किस तरीके से ठीक करने की तो इस सब के लिए हमारे पास में corporate governance का होना जरूरी है आचा जी नेक्स्ट लिखा हुआ है purposes of purposes of corporate governance corporate governance के क्या purpose है ठीक है इस चीज को ध्यान से सुनिएगा कि corporate governance का में objective जो है उन parties की निगरानी करना है जो owners के resources and assets से control होती है ठीक है जी बात समझ में आई तो corporate governance जो है उसका में objective क्या है corporate governance का में objective है उन parties की निगरानी करना उन parties की निगरानी करना मतलब कि वो चीजें जहां पर की owner के या shareholders के resources यानि कि उसके funds जो है वो utilize हो रहे हैं यानि कि आप shareholder है आपने company के अंदर पैसा लगाया उस पैसे से company ने कोई asset purchase किये अब इस asset का सही utilization हो रहा है या नहीं हो रहा या फिर ये asset किसी personal use के लिए तो use नहीं हो रहा ये चीज की निगरानी करना जो है वो corporate governance का main objective है यानि कि आपने shareholder ने पैसा दिया या कोई जमीन दी मानलो ऐसा भी होता है कभी कभी ठीक है जी कि वह काइंड में आपने कुछ के अनाम है investment कर दिया हमारे पास में जैसे कोई लोग क्या कर दे मेरे पास इतनी जमीन है मैं आपको जमीन दे देता हूं ठीक है जी आप बदले में मुझे अपने shares दे दीजिए इस तरीके से तो वहाँ पर वो जमीन दी गई थी किस काम के लिए मानलो ऑस्पिटल बनाने के लिए या फिर कोई अच्छा काम करने के लिए और वहाँ पर जो है वो सिर्फ money making चल रहा है तो यह जो चीज है यह जो आप से collect किया गया है उसका सही utilization हुआ है या नहीं हुआ है यह किसका main objective है देखना यह main objective है देखना corporate governance का ठीके जी अब बढ़िया corporate governance का main objective long term shareholders values यानि long term shareholders investors को बनाई रखना है और अपनी performance को improve करना है ताकि उसकी जवाब देही और विश्वास बढ़ सके अब देखो यहां पर मैंने क्या बोला मैंने ये बोला कि बढ़िया corporate governance पहले तो हमने ये बात कर ली कि कॉर्परेट गार्पर्र गवर्र नंस का main objective कैंप अब बढ़िया corporate governance अब किसको कहेंगे बढ़िया corporate governance आप उसको कहेंगे जो long term shareholders को अपने पास retained कर सके long term share holders कैसे retained होते हैं सोच करके देखो अगर आपको proper अपनी returns मिल रही है आप company के फैसले से हमेशा खुश है तो आप अपने shares को बेचना नहीं चाहेंगे है ना जी आपके shares दिनो दिन बढ़ते ही जा रहे है तो आप अपने shares को बेचना नहीं चाहेंगे बलकि आप further और share purchase कर लेंगे तो आप क्या हो गए मेरे साथ में long term investors हो गए long term investors हो गए तो कहने का मतलब यह है कि बढ़िया corporate governance कब होगी उसका main objective कब पूरा होगा sir तब पूरा होगा जब की हमारे पास में long term shareholders जुडेंगे possibility को जो है वो उसकी जवाब देई दे पाएगी अपनी performance को improve कर पाएगी तब ही इसका main objective पूरा होगा जी तो next है हमारे पास में need for corporate governance और इसके अंदर हमें पढ़ने हैं जी elements क्या elements है हमारे पास में corporate governance के यानि ये corporate governance कि के अपर काम करती है और क्यों इसके जरूरत है इसके अनदर सबसे पहला point है जी effective management corporate governance का क्या जरूरत है या फिर उसका सबसे पहला उदेश ये क्या है क्या objective है उसका कि उसकी effective management management को effective बनाया जाए मतलब जितने भी management के अंदर कोई भी कमिया या कमजोरियां हैं उनको दूर करके एक बढ़िया सी management को बनाया जाए नेक्स्ट है effective effective system of internal control इसका क्या मतलब है इसका मतलब यह है internally control करना किसी भी काम को जैसे मान लो एक supervisor ने अपने subordinate को कोई काम दिया करने के लिए और subordinate ने उस काम को किसी दूसरे के ओपर responsibility डाल दी तो ऐसा नहीं होना चाहिए जितने भी हमारी management है management के अंदर उसके employee हैं उसके managers हैं फिर आगे काम करने वले लोग हैं उनका एक ऐसा effective system होना चाहिए जिससे ही output निकल करके आ सके तो इस चीज को कौन ध्यान करती है इस चीज़ का ध्यान करती है जी corporate governance ठीक आचाहिए जो हमारे directors होते हैं third point के अंदर लेखा वह directors के जितने भी काम है उनका proper valuation करना भी corporate governance का एक main objective है या फिर एक element है ठीक है जी यानि की directors ने क्या काम किया किस तरीके का उनका output था इस चीज़ को evaluate करना यह भी नहीं सिर्फ कि भाई सिर्फ उनको awards बांटते रो उनको praise करते रो हाँ अगर उनके कामों के अंदर कोई दिक्कत है तो उस चीज़ को भी evaluate किया जाना चाहिए उसके लिए उनको grades देने चाहिए या फिर किसी तरीके के कोई award देने चाहिए या फिर बताया जाना चाहिए डिवोट किया जाना चाहिए डिमोशन किया उनकी होनी चाहिए या कोई विए ऐसी चीज़ से की evaluation हो सके जैसे हम कियाते हैं ना कि किसी भी कंपनी में star company star employee of company star employee of company इस तरीके से हम लोग दूसरों से अलब करते हैं किसी भी अच्छा गाम करने वाले को इसी तरीके से directors के कामो को भी evaluate किया जाना चाहिए directors को ऐसा नहीं लगना चाहिए कि हम ही owner बन बैठे हैं हमारे सिर्पे कोई है ही नहीं कि हम सबसे बड़े हैं ऐसा नहीं लगना चाहिए नेक्स्ट है directors को accurate salary और percusates देना यानि कि ऐसा नहीं है कि corporate governance सिर्फ directors की गर्दन पकड़ करके बैठा रहता है corporate governance ये भी देखता है कि accurate salary मिले इनको accurate percusates मिले accurate का मतलब क्या है यहाँ पे कि ना कम मिले ना ज्यादा मिले यानि कि ज्यादा मिल रही है तो उस चीज़ को भी देखा जाना चाहिए और अगर कम मिल रही है तो किन वजहों से उनको कम मिल रही है इस चीज़ को भी देखा जा अच्छा इसके बाद में financial reporting system को true and fair बनाना मैंने थोड़ी दिर पहले आप लोगों को बताया था ना कि कभी-कभी directors जो है अपनी पोस्ट का फायदा उठाब करके financial reporting reporting statements को कुछ गुम्रा कर सकते हैं तो corporate क्या ना मैं यह इसके यूजर्स को सही information दी जा सके अच्छा next point के अंदर लिखा हुआ है कि shareholders के साथ अच्छे और reliable संबंद बनाना अब अच्छे और reliable संबंद कब बनेंगे जब हम इनको proper dividend देंगे timely इनको dividend देंगे इनसे सारी के सारे effect shares करेंगे share करेंगे कोई भी इनसे concealment effect नहीं की जाएगी यानि कि किसी भी effect को छुपाया नहीं जाएगा इनसे तो इनके साथ में अच्छे संबंद बन सकते हैं तो ये भी किसका काम है जी sound corporate governance का ठीक अच्छा जी आगे चलते हैं देखे क्या लिखा हुआ है यहां पर बुला गया है कि शेर होल्डर के प्रती शेर होल्डर के प्रती जितनी वी accountability होती है शेर होल्डर के प्रती accountability में company के डारेक्टर्स को various documents and reports बनाने के लिए जिम्मेदार ठहराया जाना चाहिए वैसे तो ये जिम्मेदारी किसकी होती है management की होती है और management को direction किससे मिलती है जी डिरेक्टर से ही मिलती है तो अगर कोई गड़वड़ी है ना financial reporting system के अंदर तो उसकी accountability किसके उपर आनी चाहिए यानि कि misguide किया गया है कि इसको shareholder को या इसके users को तो उसकी accountability उसकी जवाब दे किसके उपर आनी चाहिए directors के उपर आनी चाहिए अच्छा जी financial statement एक बहुत ही important report है इसमें financial performance और business की position को दिखाया जाता है जैसा कि आप लोगों को पताईए ये जानकारी विशेश तोर पर shareholders के लिए जरूरी होती है और financial statement को ऐसा होना चाहिए कि investors company की position का actual रूप पहचान सके यानि कि जितनी भी financial statements हैं उसको इस तरीके का बना होना चाहिए इतना सटीक और valid होना चाहिए कि उससे एक investor उसका एक user उसकी actual position को जान सके कि हाँ जी इनके पास में इतने assets हैं इतनी liabilities हैं तो इनकी market value क्या है क्या मुझे इस company के इंदर invest करना चाहिए या नहीं करना चाहिए ठीक है जी अब ये जो accounting reporting system है ये किस दोरान बना होता है सर एक accounting period के दोरान बना होता है और ये जो है हमारे business की success को भी दर्शाता है यानि कि बताता है कि हमारा business कितना successful है ठीक है जी अच्छा आगे सुनिए एक company के directors की ये responsibility होनी चाहिए कि वो जाच ले कि जितनी भी financial transaction एक financial year में की गई है उन्हें identify करके properly record किया गया है और summarize करके इसके investors या users को provide किया गया है यानि कि जितने भी company के directors हैं उनकी यही responsibility ये responsibility भी होनी चाहिए कि वो अपना पल्ला नहीं जाड़ सकते वो क्या कहते हैं वो कुछ बचना चाहते हैं किसी भी गलती के case में जब कोई गलती सामने आ जाती है तो हम ये कहते हैं कि हमारे पास में जितने भी directors हैं company के जितने भी director हैं उनकी responsibility होनी चाहिए कि वो ये जाच लें कि financial transaction पूरे साल के अंदर जितनी भी लिखी गई है उसको properly identify होना चाहिए वो सॉरी हां जी तो मैं कहा था कि financial transaction properly identify होई है यानि कि सबको record किया गया सबको identify किया गया उनको बढ़िया से record करना चाहिए और ऐसे समुराइज वे में प्रस्तुत किया जाना चाहिए प्रेजेंट किया जाना चाहिए शेयरोल्डर के सामने जिससे की यह company की success का पता लगा सकें तिके लिए और डिरेक्टर को यह ensure कर लेना चाहिए कि उनके पास accounting standard जो इस्तिमाल हो रहा है या सौरी accounting system जो इस्तिमाल हो रहा है accounting system जो use हो रहा है वो fraud और defect या फिर error से रहीत है उसके अंदर कोई भी error नहीं है डिरेक्टर को यह अच्छे से जान लेना चाहिए ठीक है जी तो हमारा यह second chapter जो है यहीं खतम होता है आने वाले chapters में आने वाली classes में आपसे फिर मुलाकालो मैं फिर से मुलाकात होगी till then keep learning bye bye